मेरट के बेगम पूल स्थेथ जी आईसी इंटर कॉलेज के बराबर में बनी मार्किट में गुरुवार सुभा भीशन आग लगने से पाँच दुकानों का सारा समान जलकर राख हो गया फायर बिगेट के पहुँचने से पहले ही सारा समान जल गया शॉट सर्किट को आग लगने का कारण बताया जा रहा है राच के इंटर कॉलेज के बराबर में बेगम पूल पर मार्किट में कई दुकाने हैं गुरुवार की सुभा अचानक इन दुकानों में आग लग गई पहले केमिकल की दुकान में आग लगी फिर देखते ही देखते आग ने भीशन रूप धरन कर लिया और पाँच दुकानों को अपनी चपेट में ले लिया सुचना पर फायर बिगेट की गाड़िया मौके पर पहुंची लेकिन तब तक दुकानों का सारा समान जल कर राग हो गया था सुबह 627 पर गवर्मेंट इंडर कालेज के सामने हाफुल रोड पर आग लगने की सुचना पर पर ततकाव ज़ए गाड़ी एक फायर टंडर मैस्टान के प्रस्थान कराया गया वहाँ जाने एक बाद बिली कटवाई गई उसके बाद देखा गया तो 4-5 खोकों में आग थी उसके बाद आग की विग्रालता को देखते हैं तुरन दूसरी फायर टंडर की मांग की गई दूसरी गारी वहाँ पहुंची और पहुंच करके पूरी आपको बुझाया गया और लगबग इसमें पांच खोके जो थे वो जल गए और जिसमें सैलोन, ट्रेवेल्स, कपड़े और इस तीगर इस तरह के काम होते थे और आग लगने कार सम्भूता सारस्तर की तरह